हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सत्येंद्र सिंह और स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल English Lovers पर। दोस्तों, English सीखने के लिए सबसे बेहद इंपॉर्टेंट जो चीज है वो है Translation आना, और यही एक जरिया है जिससे हम English को सीखते हैं। तो आज एक Hindi To English Translation की एक और कड़ी मैं आप सभी के सामने पेश करने जा रहा हूं। तो हम इसमें बिल्कुल प्यार से ये सीखेंगे कि कैसे हिंदी के, अ, सेंटेंसेस को हम English में कन्वर्ट कर सकते हैं, ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, वड़क्कम, केम छो, है ना। कैसे हैं भाई आप सब? कई दिनों बाद मुलाकात हुई है, नहीं? पिछली लाइव क्लास में ले नहीं पाया था। तो जो आ गए हैं जल्दी से एक बार लाइक कर दें और फिर शुरू करते हैं हम आज की ये वीडियो। ओके, पिथौरागढ़ से, गुजरात से, राम राम भाई, राम राम। जो भी हरियाणा देखे हैं भाई तुम सब ने मेरी राम राम है। और कमल अंग्रेजी सिखाऊं हूँ है, पूरी मेहनत है, कोशिश कर रहा हूँ भाई, बाकी तारे ऊपर भी है, है ना। चलो भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जयपुर ते, झारखंड ते, बस हम एक बढ़िया कुणबा बना लो, ठीक है। कुणबा आया करे परिवार, एक बड़ा कुणबा बना लो अपना, ठीक है। English कोई बड़ी चीज ना है, जम्मा आसान करके सिखाओगा तारा यो भाई, ठीक है ना। चलो लाइक कर दें जल्दी से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए, तो देखो विदेशों वाले भी जुड़ गए हैं, यूके से और बाकी कहाँ, पंजाब, गुड़गांवा और यूएई से भी कई लोग जुड़े हुए हैं। स्वागत है, स्वागत है भाई आप सभी का। वसुधैव कुटुंबकम, ये पूरी पृथ्वी क्या है, एक परिवार ही है। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो सबसे पहले आप ये देखो कि आप कोई भी जो चीज सीखते हो ना, वो आपके लिए क्या करती है। जैसे आप अभी English सीख रहे हो तो English में आपको बेसिक्स यानी कि करना क्या है, शुरुआत आपकी कैसे होगी, वो इंपॉर्टेंट है समझना। तो सबसे पहले जब भी हम हिंदी से English में ट्रांसलेट करते हैं, हमारे सामने मेन प्रॉब्लम ये आती है कि हम वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करते हैं, लेकिन English ग्रामर का यानी जो English की अंग्रेजी की व्याकरण है उसका एक नियम है, उस नियम को हमें फॉलो करना पड़ेगा और उसी नियम के तहत आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। और जैसा मैं आप लोगों को दिखाऊं अगर, तो देखिए पूरा ये देखो प्रैक्टिस एक्सरसाइज भी करेंगे लास्ट में, तो बस आप बने रहिए मेरे साथ, ठीक है। शुरू करते हैं। तो जो हम आज सीखेंगे उसके बाद अगर आप प्रैक्टिस जो क्विज मैं देता हूं लास्ट में प्रैक्टिस के लिए वो भी करेंगे तो बिल्कुल आराम से आप लोगों को चीजें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो भाई शुरू करते हैं, चलिए। तो सबसे पहले हिंदी से English Translation, आज हम फ्यूचर टेंस की बात कर रहे हैं, भविष्य काल, ठीक है ना, आने वाला। सबसे पहले अगर मैं बात करूं हिंदी की तो देखिए दोस्तों, वह क्रिकेट खेलेगा। इसमें जो ये वह है, ये हमारा क्या है दोस्तों? सब्जेक्ट है। और ये क्रिकेट क्या है? ये एक ऑब्जेक्ट है। और खेलेगा यानी कि खेलना, ये है एक वर्ब यानी कि क्रिया। तो जब हम एक हिंदी का वाक्य बोलते हैं, उसमें सबसे पहले क्या आता है? सब्जेक्ट आता है, फिर ऑब्जेक्ट आता है, फिर लास्ट में हमारी आती है क्रिया। लेकिन English में क्या है, थोड़ी सी उल्ट पुलट हो जाती है। ये उल्ट पुलट कहाँ होती है दोस्तों? English में। अगर मैं इसकी Translation करता हूं, वह क्रिकेट खेलेगा, ही, ही क्या है दोस्तों? सब्जेक्ट है। विल, विल क्या है दोस्तों? हेल्पिंग वर्ब है। प्ले क्या है? प्ले है वर्ब, और लास्ट में हमारा क्रिकेट क्या है? वो है ऑब्जेक्ट। तो ही विल प्ले क्रिकेट। ये हमारा रूल क्या कहता है English का? भाई सब्जेक्ट तो यहां भी पहले है, सब्जेक्ट यहां भी पहले, इसीलिए हम कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं जा रहा हूं, आए तो आपने सही बोल दिया, लेकिन उसके बाद आपको क्या लगाना है वो इंपॉर्टेंट है। तो सब्जेक्ट के बाद या तो हेल्पिंग वर्ब आएगी और हेल्पिंग वर्ब के साथ आपकी मेन वर्ब भी आ सकती है। तो ये जो वर्ब है जो यहां पर लास्ट में आई है, ये सब्जेक्ट के बिल्कुल आगे आएगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है English बोलते हुए, ठीक है? English बोलते हुए ये चीज ध्यान रखनी है। चलिए, और जो भी ऑब्जेक्ट है वो हमेशा लास्ट में आएगा, यानी कि वो अगर कौन सा काम किया जा रहा है, काम किसके ऊपर हो रहा है, यानी कि काम जो हो रहा है वो बिल्कुल लास्ट में बताएगा कि कौन सा काम, ठीक है, किसके ऊपर काम हुआ, दैट इज आवर ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो देखिए, वह क्रिकेट खेलेगा, ही विल प्ले क्रिकेट। तो फ्यूचर टेंस में हमारी हेल्पिंग वर्ब जो लगेगी वो लगेगी विल, और वर्ब जो है मेन वर्ब वो उसके साथ आएगी, तो ही विल प्ले क्रिकेट। अब आप बनाने की कोशिश कीजिए, मैं अंग्रेजी बोलूंगा। क्या आपको अंग्रेजी बोलने से कोई रोक सकता है? कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। इच्छा शक्ति अगर है, English कुछ भी नहीं है। तो बताओ, मैं अंग्रेजी बोलूंगा, इसकी English आप क्या बना दोगे यहां पे जल्दी से? Thank you, thank you everyone for your love and support, ठीक है। बड़ा अच्छा लग रहा है कि आप सब इतना प्यार मुझे दे रहे हैं। जल्दी से इसको बताइए, प्रैक्टिस भी करनी है साथ साथ ना। वेरी गुड। तो देखो, आज से पहले आप में से कोई भी बंदा ये कहता कि सर मुझे English बिल्कुल नहीं आती, आप भी तो कमेंट में कई यही तो कह रहे हैं कि सर बिल्कुल भी English नहीं आती। तो अगर आपने इसका सेंटेंस बना दिया कि I will, I will speak English, तो इसका मतलब क्या है बताओ मुझे।
इसका मतलब यह है कि आप अंग्रेजी बोलोगे, यू विल स्पीक English, और आज के बाद ये नहीं कहोगे कि मुझे English बिल्कुल भी नहीं आती। समझ में आ रहा है आपको? ऐसा कोई नहीं कहेगा आप में से। English कोई बड़ी तोप नहीं है भाई, हमने बना रखा है उसको, सिर पे मत चढ़ाओ। अंग्रेजों को देख के आपको डर लगता है, अरे अरे कैसी English बोल रहे हैं। अरे हम हिंदुस्तानी है, इंडियन है भाई, हमें हमारे लेवल की English बोलनी है, हमारा काम चलना चाहिए, ठीक है। और हम बहुत अच्छी English बोलते हैं, और कई इंडियंस जो हम इस तरफ के हैं ना, एशिया वाले, हम नेटिव स्पीकर से बेटर English बोलते हैं। आप किसी अंग्रेज से ना बिठा के, मैं हो सका तो कभी अगर फॉरेन कंट्री जाऊंगा, मैं उनसे ग्रामर की नॉलेज लूंगा आप सभी के लिए, ये मैंने सोच रखा है, ठीक है। मैं जब भी फॉरेन ट्रिप पे जाऊंगा कभी आगे भविष्य में, तो मैं आप सबके लिए एक सीरीज लेके आऊंगा, अंग्रेजों से English सीखो, ठीक है। पसंद करोगे ना उस सीरीज को, तो आप अंग्रेजों की जो ग्रामर है ना, तब आपको पता चलेगा, उन्हें नहीं पता कि क्या सब्जेक्ट है, क्या वर्ब है, क्या एडवर्ब है, तो हमें तो उनसे बहुत ज्यादा ज्ञान है। नेक्स्ट, वह क्रिकेट खेल रहा होगा, तो कोई भी काम अगर भविष्य में हो रहा होगा उसके लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे? सब्जेक्ट यहां पर आएगा वह यानी कि ही, और रहा होगा। अब दोस्तों देखिए, यहां ये दो चीज आपको जो दिखाई दे रही है ना, इसका भी मतलब साफ है कि यहां पर भी दो चीज आएंगी, एक ये और एक ये। ये है हमारा मेन वर्ब, ये है हमारी हेल्पिंग वर्ब। तो he will be playing cricket, कि वह क्रिकेट खेल रहा होगा, he will be playing cricket. अब आप बताइए, मैं अंग्रेजी बोल रहा होऊंगा, फ्यूचर की बात है, जल्दी से बताइए क्या बनेगा इसका। बहुत बढ़िया सर, यहीं पर आते हैं ना अंग्रेज लोग। अरे वो आते हैं जब सब कुछ उन्होंने जिंदगी में प्राप्त कर चुके होते हैं ना, तब वो सोचते हैं यार ये तो कुछ सही नहीं लग रहा, एक अलग दुनिया उनको जब देखनी होती है तब वो इंडिया की तरफ आते हैं। जब उनको पीस चाहिए होता है, शांति चाहिए होती है, तब वो इंडिया की तरफ आते हैं, ठीक है। क्योंकि इंडिया क्या है, एक समय पे एक धर्म गुरु है पूरे विश्व का, ठीक है ना। तो यहाँ पर बहुत लोग आते हैं, यहाँ पर होली प्लेसेस बहुत ज्यादा है हमारे, तो इसलिए भी यहाँ पर आते हैं, ठीक है। मैं अंग्रेजी बोल रहा हूंगा, बताइए। देखो आपको क्या ध्यान देना है, मैंने कहा विल बी, और कोई काम हो रहा होगा तो जो भी आपकी वर्ब है उसके साथ आईएनजी जरूर आएगा। यहां पे नहीं आईएनजी, लेकिन कोई काम हो रहा होगा उसके लिए वर्ब के साथ आईएनजी जरूर आएगा। तो अब अपने सेंटेंसेस को करेक्ट कर सकते हैं आप, ठीक है ना। हाँ, तेज हो रहे हो, इतने तो शाणे हो। चलो, मैं अंग्रेजी बोल रहा होऊंगा, मैं की English होती है आई, और आई के बाद क्या आएगी? हेल्पिंग वर्ब, वो क्या है हमारी? विल बी, है ना, भविष्य के लिए विल बी। और उसके बाद मेन वर्ब, वर्ब क्या है हमारी? बोलना। बोलना क्या होता है? स्पीक। और रहा हूंगा, रहा का मतलब आईएनजी, ठीक है। I will be speaking, और ऑब्जेक्ट क्या है, क्या बोल रहे होगे आप? English. तो बताओ आपको क्या मुश्किल लगा इसमें, है ना? बिल्कुल आसान। ये हम सोचते हैं दोस्तों, ओए क्या हो जाएगा, English बोलेंगे नहीं बोलेंगे, बिल्कुल बोलेंगे। क्लियर है? मजा आ रहा है सबको? देखो कितने यहाँ पे ऐसे ना हर्ट्स बना के दे रहे हो। ये बनाते कैसे हैं? ऐसे बनाते हैं, कैसे बनाते हैं? कोई ऐसे करता है, ऐसे करता है, मुझे आज तक बनाना नहीं आया, ऐसे ही करते होंगे। तो कितने आप लोग यहाँ पे हर्ट्स मुझे दे रहे हैं, देखते ही प्यार आ रहा है। चलिए नेक्स्ट है, फ्यूचर में अगर हम किसी को कहना चाहें कि वह क्रिकेट खेल चुका होगा, यानी कि भविष्य में कोई काम पूरा हो चुका होगा, तो हम कैसे बताएंगे? वह यानी कि सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट तो ही आ गया, वह लड़का है तो ही, लड़की है तो शी। उसके बाद क्या होगा, हम लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब और वर्ब, और हेल्पिंग वर्ब है विल, और हेल्पिंग वर्ब है will have, helping verb will have, और मेन वर्ब क्या है, खेल, प्लेड, तो यहां पर आएगी वर्ब की थर्ड फॉर्म और फिर आएगा ऑब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट आ गया, हेल्पिंग वर्ब आ गई, वर्ब आ गई और यहां पर ऑब्जेक्ट आ गया। वह क्रिकेट खेल चुका होगा, यानी क्रिकेट खेलने का काम जो है पूरा हो चुका होगा भविष्य में किसी पॉइंट ऑफ टाइम पर। तो हम कह रहे हैं he will have played cricket. तो मैंने आपको बताया अगर कोई काम पूरा हो चुका होगा उसके लिए फ्यूचर में फिक्स है। क्या फिक्स है? ये हमारी हेल्पिंग वर्ब फिक्स है और जो भी वर्ब आएगी वो अपनी थर्ड फॉर्म में आएगी। अब आप बताइए, मैं अंग्रेजी बोल चुका होऊंगा, मैं अंग्रेजी बोल चुका होऊंगा। देखिए जो वर्ब है स्पीक, उसकी तीन फॉर्म है, क्या क्या? स्पीक, हाँ हाँ, स्पोक और spoken. Speak, spoke, spoken. Clear? Very good. तो मैं अंग्रेजी बोल चुका हूंगा, मैं की English होती है आई, और फिर क्या आएगा हमारा हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब क्या कहता है कि कोई काम पूरा हो चुका होगा, उसके लिए हेल्पिंग वर्ब क्या है हमारी? हेल्पिंग वर्ब है will have, और फिर है वर्ब बोलना, तो speak, speak, spoke, spoken, speak, spoke, spoken. और क्या बोल चुके होगे, ऑब्जेक्ट क्या है जो सब्जेक्ट के पास बैठा है, that is English. तो ये मैं दावा करता हूं, अगर आप इस चैनल पर बने रहेंगे ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप English क्यों नहीं बोलोगे, क्यों नहीं सीख पाओगे। दोस्तों ऐसे बहुत से कई टीचर्स, प्रोफेसर्स, अच्छी अच्छी एमएनसीज में ना, कॉर्पोरेट में जॉब करने वाले, वो English पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, बेस्ट English लिख देंगे, ग्रामर उनकी मस्त होगी, लेकिन उनको भी बोलने में परेशानी आती है। क्यों? प्रैक्टिस की वजह से। तो इस चैनल पर हम क्या करते हैं, हम बिल्कुल बेसिक जीरो लेवल से चीजों की प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए, अब ये जो मेरी किताब है दोस्तों, ये अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे ऑलरेडी अवेलेबल है आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए। इसमें मैंने क्या किया है, मैंने ग्रामर के रूल्स इसमें नहीं भरे, मैंने ज्यादा टेंसेस के रूल्स नहीं भरे। जैसे मैं आपको प्रैक्टिस करवाता हूं यहां पे, वैसे ही मैंने प्रैक्टिस करवाई है। डेली कॉन्वर्सेशन, जो डेली बातचीत होती है, और मुहावरे हैं, फ्रेजेस हैं, लोकोक्तियां हैं, तो ये सारी चीजें मैंने इस किताब में डाल दी हैं। तो दो सौ रुपए के आसपास की किताब है। अगर आप में से किसी को प्रैक्टिस करनी है अपनी English की, तो आप ये किताब अमेज़न या फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर सकते हैं। और अभी भी ये नंबर वन पर चल रही है बेस्ट सेलिंग में अपनी कैटेगरी में, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट, अब देखो इसके दो टाइप हैं। भविष्य में अगर हम कोई बात कहना चाहें तो चार तो हमने सेंटेंसेस कर लिए, अब हम आ रहे हैं बिल्कुल बेसिक चीजों के ऊपर और ये हम मिलकर साथ करेंगे, ठीक है। तो अगर आप बात करते हैं कि भविष्य में कुछ होगा या आप भविष्य में कुछ बनोगे, कैसे, ध्यान से देखो। तो ये जो टाइप है फ्यूचर, हम किसकी बात कर रहे हैं, फ्यूचर टेंस की। किसकी दोस्तों, फ्यूचर टेंस की, ठीक है। आपको देख के मजा आ रहा है। देखिए पहला टाइप कहता है सब्जेक्ट आएगा, फिर आएगा will be. Will be हमारा क्या कहता है, will be कहता है कुछ होना, और कब होना, फ्यूचर में। और ये कुछ क्या होना है, कोई उदास हो सकता है, कोई गुस्सा हो सकता है, कोई खुश हो सकता है, कोई बड़ा हो सकता है, कोई खूबसूरत, कोई ताकतवर हो सकता है। बात समझ रहे हो? तो कुछ होना भविष्य में वो दर्शाया जाएगा will be से। किसी का किसी दूसरी जगह पर होना, अगर मैं कहूं वह घर पर होगा, he will be at home, समझ आ गया? तो इस तरीके से आप कहेंगे will be का मतलब कुछ होना। और अगर आपको लग रहा है कि ये सब देख के आपको लग रहा है थोड़ा सा मुश्किल है, अभी आसान किए देता हूं। वह खुश होगा, सब्जेक्ट क्या बनेगा वह का, ही। मैं कलर चेंज कर लूं ताकि आपको आसानी हो, ठीक है। तो वह की English क्या होती है, मेरे साथ साथ बनाओ, ही, और फिर will be लगा दो, he will be, और ऑब्जेक्ट क्या बच गया, खुश। खुश की English क्या होगी, happy, he will be happy. अब आप बताओ वह उदास होगा, he will be sad, वह परेशान होगा, he will be worried. समझ आ गया आपको, क्लियर आ रहा है, समझ में आ रहा है और अच्छा लग रहा है तो जो भी आए हैं एक बार लाइक कर दीजिएगा। आप जैसे और जो मेरे भाई बहन हैं उन तक भी नोटिफिकेशन यूट्यूब महाराज पहुंचा दें, जो कि आजकल बिल्कुल नहीं पहुंचा रहे हैं, इसीलिए बार-बार कहना पड़ता है कि लाइक करें। ये चीज कई स्टूडेंट्स कहते हैं सर क्यों बोलते हो, बेटा आपको तो वीडियो मिल गई, लाइव आ गई, लेकिन आप जैसे बाकी दोस्तों का क्या, जिनको नोटिफिकेशन ही नहीं मिलती। कभी कमेंट पढ़ के देखना, कई बच्चे कहेंगे सर नोटिफिकेशन नहीं मिला। अब यूट्यूब की एल्गोरिथम में कुछ दिक्कत चल रही है, क्या करें, नुकसान हो रहा है ना कई बच्चों का। चलो कोई बात नहीं, फिर भी तो मैं डॉक्टर बनूंगा। अब आप मेरे साथ साथ करोगे ये सारे सेंटेंस, मैं डॉक्टर बनूंगा, बताओ जल्दी से। मैं आपकी प्रैक्टिस ऐसी करवा दूंगा कि English आपके लिए मुश्किल रहेगी ही नहीं, प्रैक्टिस करवा दूंगा जबरदस्त। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। परेशान, बॉदर, चिंतित, वरिड, हाँ बिल्कुल सही है, वरिड आप बोल सकते हो, नॉट एन इश्यू, ठीक है ना, वेरी गुड। तो मैं डॉक्टर बनूंगा, सब्जेक्ट क्या हो गया, आई, ये क्या है, helping verb, I will be, और क्या हो गया भाई, क्या बनोगे, डॉक्टर। तो आपने क्या लिख दिया, I will be a doctor, और आपने अ क्यों लगाया, क्योंकि ये क्या है, काउंटेबल नाउन है। देखिए जो हैप्पी है ना, खुशी, इसको आप गिन नहीं सकते, तो इसके आगे ए एन दा लगाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन डॉक्टर, एक डॉक्टर, पांच डॉक्टर, दस डॉक्टर, ऐसा अगर कुछ लगाओ तो ए लिख दो, अगर एक की बात कर रहे हो तो, जिसको भी गिन सको ना, और वो एक कहीं भी English में लगाया आपने, ए लगा देना मेरे कहने पे, समझ आ रहा है। और वावल साउंड आए तो एन लगा देना। ये मैं आपको आर्टिकल फिर से करवाऊंगा, कई बार करवा चुका हूं, वीडियो आपको मिल जाएगा चैनल पे, नहीं तो मैं फिर से करा दूंगा। हम कल दिल्ली में होंगे, जल्दी से बताओ इसका क्या होगा। हम कल दिल्ली में होंगे। यूपीएससी लवर भाई लीव नहीं आएगा, टुवर्ड्स नहीं होगा। बिकी एडिट्स की जब एक जगह से दूसरी जगह की डायरेक्शन में जा रहे हैं तो टुवर्ड्स आएगा। आपको प्रेपोजिशन भी करवाने की जरूरत है, वो भी चलो मैं करवाऊंगा आपको टॉपिक, टेंशन ना लो ना, ना नोट नहीं करना बेटा, आप बस यहां पर देखते जाओ। ये PDF जो है ना, पूरी PDF आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। 75,000 आप जैसे भाई लोग जुड़े हुए हैं, दोस्त जुड़े हुए हैं, तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर ये आपको फ्री PDF मिलने वाली है। और इस टेलीग्राम का क्या नाम है, English Lovers, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, नहीं तो वैसे भी ढूंढ लो, ठीक है। नोट मत करो, प्रैक्टिस करो मेरे साथ, ठीक है, अपना टाइम वेस्ट मत करो, बस मैं यही चाह रहा हूं। चलिए, तो हम कल दिल्ली में होंगे, सब्जेक्ट क्या है, वी, फिर क्या लगा दोगे, will be, we will be, कहां, दिल्ली में, इन दिल्ली। और कब होंगे भाई बताओ यार, कब होंगे, कल, यानी कि टुमारो। बताओ क्या मुश्किल था, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है ना? बस लाइक करते जाओ, आपको अगर पसंद आ रहा है तो आप लाइक कीजिए, ठीक है, बस बाकी मैं देख लूंगा। वह मेरी पत्नी बनेगी, हाँ ये तो सभी कर देंगे। ये सिंपल सेंटेंस, तभी तो टाइप अलग बताया है बंधु। कई लोग ना मतलब अपना अलग दिमाग लेकर आएँगे, सर ये तो ऐसे है। अरे जो सिखा रहा हूं वो सीख लो, और अगर आता है तो यहां पे आप कर क्या रहे हो, कॉमन सेंस है। वेरी गुड। देखो इसका इस्तेमाल करना है, अब आपको पता चल जाएगा। अगर आपको कहना है ना कि एक दिन वो मेरी गर्लफ्रेंड बनेगी, एक दिन वो मेरी पत्नी बनेगी, एक दिन वो मेरा दोस्त बनेगा, समझ आ रहा है? ये मत कह देना एक दिन वो मेरे माँ बाप बनेंगे, भाई थोड़ा संभल के। तो आपको की पहले जो भाषा है ना हिंदी, उसको ठीक कर लेना, तभी उसको ट्रांसलेट करना। ऐसा नहीं है कुछ भी लगा दोगे, सोच समझ के, सेंसिबल चीजें, ठीक है। बताओ, बहुत बढ़िया। तो वह मेरी पत्नी बनेगी, लड़की के लिए क्या आता है? शी, फिर क्या हो जाएगा? Will be, she will be क्या? मेरी पत्नी, she will be my wife, बस खलास, she will be my wife. कहते हैं ना तुम मेरी पत्नी बनोगी, you will be my wife. तुम मेरे हस्बैंड बनोगे, you will be my husband. तुम मेरी सबसे खास दोस्त बनोगी, you will be my best friend. वे मुझसे गुस्सा होंगे, जल्दी बताओ, ये भी आप कर दोगे। वे मुझसे गुस्सा होंगे, जल्दी करो, मजा आना चाहिए। मैं चाहता हूं आपका टाइम वेस्ट ना हो, जल्दी जल्दी करें, फिर प्रैक्टिस भी करेंगे इसकी। अब कर रहे हैं फिर और प्रैक्टिस करेंगे। आपको आज ऐसा निचोड़ के छोड़ूंगा ना कि आप लोग इसमें गलती नहीं करोगे। और प्रैक्टिस भी करना है, प्रैक्टिस करते रहना। और ये पूरी पीडीएफ ना आपको पूरी पीडीएफ मिलने वाली है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, बिल्कुल फ्री में, कोई पैसा नहीं लगता इस चीज का। वो बात अलग है, कुछ लोग मेरी पीडीएफ को चुरा के अपने चैनल पे चला देते हैं, सोचते हैं उनके भी मिलियंस में व्यूअर्स आ जाएंगे। यार इतने बड़े बड़े चैनल हैं, हम जैसे छोटे चैनल वालों को छोड़ दो, जी लेने दो, है ना। चलो कोई बात नहीं। वे मुझसे गुस्सा होंगे, they will be, they will be क्या होंगे? मुझसे गुस्सा, दे विल बी एंग्री, किससे? मुझसे। They will be angry with me, they will be angry with me, don't angry me, कहते हैं ना डायलॉग। चलो बताओ नेक्स्ट। अब जो एक सेकंड टाइप है वो फ्यूचर टेंस का क्या कहता है दोस्तों? सब्जेक्ट आता है, फिर हेल्पिंग वर्ब आती है, फिर मेन वर्ब आएगी और ऑब्जेक्ट। इसमें किस टाइप के सेंटेंस बनेंगे, एक एग्जांपल मैं करवाऊंगा, बाकी के आप खुद करेंगे और सही करेंगे, ठीक है। वह मेरी बात नहीं सुनेगा, नहीं के लिए क्या लिखते हैं? नॉट, बस। तो वह सुनेगा, लड़का है, ही हेल्पिंग वर्ब क्या है? विल, और नहीं, ही विल नॉट, क्या नहीं करेगा? मेन वर्ब यानी कि बात सुनेगा, किसकी? मेरी। He will not listen, किसकी? मेरी बात भाई, listen to me, he will not listen to me. ठीक है, चलिए नेक्स्ट, हम बातें करेंगे, जल्दी जल्दी करो। ठीक है, अगर आपने गलती भी की ना दोस्तों, घबराना नहीं है, गलती करके ही आप सफलता की सीढ़ी चढ़ोगे। अरे PDF अभी दे दूं क्या, पहले पढ़ तो ले। वेरी गुड, जल्दी से बताइए। हम बातें करेंगे, सिंपल है, इससे सिंपल यहां आपको पूरे इसमें वाक्य नहीं मिलेगा। अपनी प्रैक्टिस को इंप्रूव करो। वेरी गुड, हम बातें करेंगे। कोई पूछता है ना कि यार चल कल मिलते हैं, आप कहोगे यार क्या करेंगे मिलके, तो आप क्या कहोगे, बातें करेंगे। ठीक है, we will, we will talk. Talk का मतलब होता है बातें करना। और आप बताइए, वे कल सुबह सोएंगे, हो सकता है रात को कुछ इंपॉर्टेंट काम चल रहा हो, तो वे कल सुबह सोएंगे। जल्दी से बताइए क्या बनेगा इसका, बताओ बताओ भाई। और भाई जिसको मजा आ रहा है ना, लाइक जरूर कर देना, ठीक है, ईमानदारी से दिल पे हाथ रखें, क्योंकि जितनी मेहनत से मैं आप लोगों को सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं चाहता हूं आप ही की तरह बाकी और बच्चे जो जरूरतमंद हैं वो भी सीखें। ठीक है, तो जल्दी से बताइए क्या बनेगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। वे कल, वे की English होती है दे, हेल्पिंग वर्ब क्या है विल, मेन वर्ब क्या है स्लीप, दे विल स्लीप कब, कल सुबह, टुमारो मॉर्निंग। अब इसी से मिलता जुलता एक और प्यारा सा सेंटेंस जो हम कई बार इस्तेमाल करते हैं, क्या कहते हैं, हम कल सुबह मिलेंगे। हम बोलते हैं ना, हम कल सुबह मिलेंगे। जल्दी बताओ इसकी English आ जाएगी ना अब तो, अब तो कर लोगे। तो ये मत कहना यार कि सर हमारी जीरो लेवल की English है, हमें कुछ भी नहीं आता। आप लोगों के कमेंट पढ़ता हूं ना, मेरा दिल बस दुखने लग जाता है, ठीक है, बड़ा पेन फील होता है मुझे, यार क्यों बच्चे अपने आप को इतना कम आंक रहे हैं। आप लोग किसी से कम नहीं हो दोस्तों, किसी को कुछ आता है तो आपको कुछ और आता है, हर किसी की स्किल अलग अलग है। सिर्फ English नहीं आती तो आप लोग अपने आप को ऐसा मान लेते हो कि आपसे रद्दी बच्चा धरती पे है ही नहीं। ऐसा नहीं होता। दस आदमियों में आप बड़ा ऐसे फील करते हो अगर कोई English में बात करता है, क्या बात हो गई यार, आप Hindi में बोल लो ना, नहीं आती तो नहीं आती, उसमें शर्म किस बात की। हो सकता है उनको हवाई जहाज उड़ाना ना आता हो। जब आप एरोप्लेन में सफर करते हो, क्या आप सबको एरोप्लेन उड़ाना आता है? तो क्या आपने कभी देखा है पायलट अंदर आ गया ऐसे करता है <laughs> ठुल्ले नकली लोग, ऐसे बोलता है कोई पायलट आके? नहीं ना। तो आप क्यों अपने आप को कम समझते हो किसी से? तो जो आपको आता है हो सकता है उसको ना आता हो। चलिए, तुम सारा दिन पढ़ोगे, इसीलिए मैं कहता हूं तुम सारा दिन पढ़ोगे। मेरी वीडियोस देखते रहा करो, प्रॉपर कोर्स करवा रखे थर्टी थर्टी क्लासेस के, आधी जनता सीख चुकी है English, ठीक है, अब आपका नंबर है, जल्दी सीखो।
ठीक है, ग्रेट। तुम सारा दिन पढ़ोगे, तुम की English होती है you, हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी फ्यूचर के लिए? विल, और फिर इसकी मेन वर्ब क्या आ जाएगी? पढ़ना। यू विल स्टडी, कि तुम पढ़ोगे कब? सारा दिन, होल डे। समझ आ गया? आसान है। अब आप बताओ कल बारिश होगी, सिंपल सी। और दिल्ली में तो मौसम वैसे ही अजीब सा हो रहा है, दो तीन दिन से बारिश हुए जा रही है। ये जो बिगड़ चुका है ना संतुलन, क्लाइमेट चेंज, ये हमें लगता है मजाक था, ये सच है। देखो जून के महीने में, मई, मई के महीने में एंड में गर्मी की छुट्टियां पड़ती हैं, वहां सर्दियों जैसा मौसम हो रखा है। जल्दी बताओ। वेरी गुड। कल बारिश होगी तो जहां आपको सब्जेक्ट ना मिले, नॉन लिविंग थिंग हो, कोई बंदा समझ में ना आ रहा हो, क्या लगा दो? इट। तो सब्जेक्ट क्या है? इट। हेल्पिंग वर्ब फ्यूचर के लिए विल, मेन बारिश, मेन वर्ब क्या होगी? इट विल रेन। कब बारिश होगी? कल, यानी कि टुमारो। दोस्तों English ऐसी आती जाएगी आपकी जिंदगी में। मान लो मैंने 500 वीडियो करवा रखी है, 500 वीडियो में हर वीडियो में मैंने 20-25 सेंटेंस करवा रखे हैं, तो आप सोच के देखो 10,000 सेंटेंस, 10,000 सेंटेंस मेरे चैनल पर हैं। तो अगर आपने सभी वीडियोस अच्छे से देख ली तो चाहे आपको रूल्स याद रहे या ना रहे, इन सेंटेंसेस की मदद से आप आसानी से English बोलना सीख जाओगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। अब आ गई हमारी प्रैक्टिस। अब प्रैक्टिस करेंगे भाई, अब करेंगे प्रैक्टिस प्यार वाले। ठीक है, तो Hindi To English Translation जल्दी से प्रैक्टिस करते हैं। ये 10 है, 10 मार्क्स हैं। तो अगर तो आपने मेरे साथ प्यार से बिल्कुल ईमानदारी से प्रैक्टिस की है तो बिल्कुल वही सेंटेंस मैंने यहां पर लिखे हैं, और आप सब अपना प्रोग्रेस देखना कि आपकी कितनी English अच्छी हो गई सिर्फ आज की वीडियो से पिछले 20 मिनट के अंदर अंदर। चलिए बताइए, वह मुझसे माफी मांगेगा, जल्दी से बताओ बताओ। डाउट हो रहा है कि कब बी लगाएं। खुशबू यादव देखो ऐसा है, जिस टाइप के सेंटेंसेस में बी लगेगा वो मैंने आप लोगों को करवाए हैं, तो आप ये मत देखो कि वी के साथ बी लगना है, कब लगना है, ये रूल याद मत करो। आप ये याद रखो विल बी किस तरह के वाक्यों में लगेगा, कौन सी सिचुएशंस में लगेगा। ठीक है, तो सिचुएशन की प्रैक्टिस मैं आप लोगों को करवा रहा हूं, उसी तरीके से चलोगे तो जल्दी सीख पाओगे। ये मेरा तजुर्बा है एज ए टीचर। ठीक है ना, रूल्स याद नहीं रहते, सिचुएशंस याद रहती हैं। तो वह मुझसे माफी मांगेगा, जल्दी बताइए किससे माफी मांगेगा भाई? मुझसे। देखिए माफी मांगने के लिए क्या हम यूज करते हैं?
अपॉलजी, अपॉलजी होती है माफी, लेकिन माफी मांगना अपोलोजाइज। माफी मांगना क्या होता है? माफी मांगना, ये एक वर्ब बन जाती है अपोलोजाइज। अब मुझसे, मुझसे, तुम मुझसे बात करोगे, you will talk to me, तुम मुझसे माफी मांगोगे, you will apologise to me. समझ आ रहा है? वेरी गुड। चलिए, तो वह मुझसे माफी मांगेगा, वह यानी कि ही, और फ्यूचर टेंस के लिए हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? विल, ही विल, और मेन वर्ब क्या है? अपोलोजाइज टू मी, कि वह मुझसे माफी मांगेगा। एक नंबर पक्का हो गया आपका, वेरी गुड। अब बताइए सेकंड सेंटेंस, मैं तुम्हें अंग्रेजी सिखाऊंगा, और ये मैं यहां नहीं लिख रहा हूं, आप सबके दिल पे लिख रहा हूं, समझ आ रहा है? दिल पे लिख रहा हूं आप सभी के, कि अपने इस भाई की, अपने इस छोटे की, बड़े की, जो भी रिश्ता आप मुझसे रखना चाहें, तो उस रिश्ते के नाते मैं आप लोगों को English सिखाऊंगा। जल्दी से इसको कंप्लीट करें। काश सच में बारिश हो तो क्या करोगे? रोज नाचोगे मोर बन के, हैं? मैं थोड़ा ना पढ़ाने में ज्यादा बिजी रहता हूं, लेकिन कई कई ऐसे कमेंट आते हैं मेरे से रुका नहीं जाता बोले हुए, ठीक है, लेकिन उसका गलत फायदा मत उठाओ, जल्दी से बताओ। देखिए दोस्तों, मैं, मैं की English I as a subject, मैं तुम्हें अंग्रेजी सिखाऊंगा, तो सिखाऊंगा हेल्पिंग वर्ब क्या है फ्यूचर में? विल। फिर किसको क्या करूंगा? अंग्रेजी सिखाना, तो वर्ब क्या बन गई? टीच। भाई हेल्पिंग वर्ब के साथ मेन वर्ब तो आएगी, तो आई विल टीच किसको? तुम्हें। I will teach you English. दो नंबर पक्के हो गए, वेरी गुड। अब जल्दी से तीन, तुम भीख मांगोगे, तुम ये काम करोगे, तुम वो काम करोगे, ठीक है। तो हर काम आप किसी को कहते हो कि तुम ये करोगे, उसको आप यहां पर फिट कर सकते हो। जल्दी से बताओ इसका क्या बताओगे? <clears throat> बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो तुम यानी कि यू, हेल्पिंग वर्ब विल, और भीख मांगोगे, भीख मांगने की English क्या होती है? You will beg, you will beg, ठीक है। फिर वे मुझ पर हंसेंगे, वे मुझ पर हंसेंगे, जल्दी बताओ इसकी क्या बताओगे? देखो तुम भिखारी बनोगे, अगर आप किसी को कहते हो तुम भिखारी बनोगे, तो आप कहोगे you will be a beggar, you will be a beggar. Clear है? ओके। भीख मत मांगो, भीख मत मांगो, डोंट बेग, ठीक है। मुझे परेशान मत करो, डोंट irritate me, ठीक है। और लिखो मत, डोंट राइट, भागो मत, डोंट रन, रुको मत, डोंट स्टॉप। ठीक है दोस्तों, तो देखिए एक सेंटेंस से हम कहां कहां पहुंच जाते हैं, ठीक है ना। जैसे मेरे ख्यालों के घोड़े दौड़ते रहते हैं, इसी तरह आपकी English के घोड़े भी दौड़ते रहने चाहिए। जल्दी से बताओ, वे मुझ पर हंसेंगे, वे की English होगी दे, हेल्पिंग वर्ब फ्यूचर के लिए विल, और हंसेंगे, हंसने की English क्या होती है? लाफ। किस पर? मुझ पर। मैंने आपको हर बार बताया है क्या आएगा इसके लिए, हर बार मैंने बताया है, ठीक है। They will laugh at me. तो हमेशा you always look at someone, you always laugh at someone. और वह मुझ पर चिल्लाएगा, जल्दी से इसकी English भी बताओ फिर। वह मुझ पर चिल्लाएगा, he will shout at me. तो चाहे आपको लाफ एट करना हो, चाहे आपको लुक करना हो उसके साथ भी एट आएगा, चाहे आपको शाउट यानी कि चिल्लाना हो उसके लिए भी एट आएगा। ठीक है, समझ आ रहा है, मजा आ रहा है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है तो लाइक कर देना, बस इतनी ही मेरी इच्छा है, यही मेरी गुरु दक्षिणा है। ठीक है, नेक्स्ट, सीमा, आ, हम घर वापस आ चुके होंगे, यानी फ्यूचर में कोई काम पूरा हो चुका होगा, उसके लिए हेल्पिंग वर्ब क्या है? फर्स्ट पेज पे करवाया था मैंने, याद करो जल्दी से, फर्स्ट स्लाइड में करवाया था, जल्दी से बताओ। हम घर वापस आ चुके होंगे, इसकी English क्या बनेगी? आ, मस्का नहीं, मस्का नहीं sir, your voice is so euphoric, हाँ? मस्का नहीं मारने का। वैसे मुझे अच्छा लगा सुन के, मुझे मेरी आवाज पसंद नहीं है, पता नहीं क्यों यार, सब ईमानदारी से ही बताना, आवाज मेरी ज्यादा खराब तो नहीं लगती ना आपको? खराब है ये मुझे पता है, ज्यादा खराब तो नहीं है ना, काम चल जाता ना आप लोगों का। चलो, हम घर वापस आ चुके होंगे, हम की English होती है वी, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब क्या होगी? विल। कोई काम पूरा हो चुका होगा, यहां से हेल्पिंग वर्ब डिसाइड होती है दोस्तों। लास्ट के जो दो वर्ड्स होते हैं उन्हीं से हमारी क्या डिसाइड होती है? हेल्पिंग वर्ब। तो कोई काम भविष्य में पूरा हो चुका होगा, will have, we will have, और वापस आने की रिटर्न, तो उसकी थर्ड फॉर्म आ जाएगी, we will have return home. Return के साथ बैक नहीं आएगा, कम बैक सही है, केम बैक लिख देना, that is okay, but return back कभी नहीं होता भाई। रिटर्न का अपने आप में मतलब होता है वापसी। नेक्स्ट, सीमा उदास होगी, जल्दी बताओ सीमा क्यों उदास होगी? क्योंकि आप सही लिखोगे, और सीमा क्या चाहती है? आप सही लिखो। तो जल्दी बताओ सीमा उदास होगी, इसकी English क्या बनाओगे? वेरी गुड, सीमा और होगी यानी कि फ्यूचर, तो हमारी हेल्पिंग वर्ब विल क्या होगी? उदास होगी। तो होना, होने के लिए हम क्या लगाते हैं? Be. Seema will be sad, Seema खुश होगी, Seema will be happy. Mogambo खुश हुआ, है ना। चलिए, वह मुझ पर गुस्सा होगी, जल्दी बताओ क्या आएगा इसका। वह मुझ पर गुस्सा होगी। रिटर्न और कम बैक में क्या डिफरेंस? कोई डिफरेंस नहीं है। या तो रिटर्न लिख दो या कम बैक लिख दो। कम बैक का मतलब भी वापसी होता है, रिटर्न का मतलब भी वापसी होता है। कई चीजों में डिफरेंस नहीं होता दोस्तों, तो आप ना जानबूझ के अपना साइंटिस्ट वाला दिमाग उसमें कम लगाया करो और सिर्फ फोकस किया करो कि अगर आपको सिंपल मीनिंग पता है तो सिंपल बोल दो। अब कई लोग English बोलते बोलते क्यों अटक जाते हैं? इसी वजह से। उन्हें लगता है यार रिटर्न लगाऊं या कमबैक लगाऊं, क्या लगाऊं, समझ नहीं आ रहा। इसी में गाड़ी छूट जाती है। जो आता है वो लगा दो, जो आता है वो लगा दो। अगर गलत लगाए तो आपको पता भी चल जाएगा कुछ टाइम में, है ना। वह मुझ पर गुस्सा होगी, ही विल होगी, होगी, समझ आ गया ना। शी विल बी, यहां उदास होगी और गुस्सा, शी विल बी एंग्री। और एंग्री क्या होता है? मुझ पर। तो एंग्री किसी के साथ हुआ जाता है, with me. Very good, she will be angry with me. भाई मेरे बच्चों के सात नंबर पक्के हो गए, मेरे को मजा आ रहा है, ठीक है, हम मजे कर रहे होंगे। देखो भाई यहां भी वही हो गया। तो अगर आपको English में कभी भी कहना हो हम तो भाई मजे कर रहे होंगे, भाई हम मजे करेंगे गोवा जाके, है ना। तो बताओ जल्दी से इसकी English क्या होगी। मैं कई अच्छी चीजें आप लोगों को यहां पे बताना चाहता हूं, बताओ बताओ जल्दी से। <clears throat> बताओ यार, लाइक कर दिया ना सबने ईमानदारी से, हर किसी ने, पक्का। चलो, हम मजे कर रहे होंगे। दोस्तों मजे करने की English एंजॉय भी होती है, ठीक है, हैविंग फन भी होती है। तो अब अगर मैं कहना चाहता हूं कि कर रहे होंगे तो हैव फन या enjoy, that depends on you कि आप क्या लगाना चाहोगे, दोनों ही सही होंगे, जैसे रिटर्न और कमबैक। लेकिन जो मॉडर्न English है ना, उसमें जैसे खाने पीने के लिए और कोई एक्सपीरियंस, कोई एहसास लेने के लिए हम हैव का यूज करते हैं। तो हम क्या लिखेंगे, हम मजे कर रहे होंगे, वी कुछ हो रहा होगा, वी विल बी क्या रहे होंगे, तो आईएनजी आएगा मेन वर्ब के साथ, we will be having fun, we will be having fun. किसी को कहते हैं ना, अबे जाओ यार मजे करो, क्या होगी English? Go and have fun, go and have fun. समझ आ रहा है? क्लियर? चलिए, हम अंग्रेजी बोलेंगे, ये तो देखो सबको बोलनी पड़ेगी एक दिन। कोई वो हमारे हरियाणा हमारे हरियाणा में क्या करें, बोला रुक के मारो भाई रहे, किसी चीज के रुक के मार दो। तो मैं तम सबने कहने लग रहा हूं, रुक के मारो अपने अपने घर में बैठे बैठे कि हम अंग्रेजी बोलेंगे, हम अंग्रेजी बोलेंगे, ठीक है। ये नारा बना लो अपना कि ऐसा नहीं हो सकता कि ये तो क्या है, कुछ भी नहीं है, हम अंग्रेजी बोलेंगे। वेरी गुड। मिस्ट्री फैक्ट भाई, आपकी मिस्ट्री में हेल्पिंग वर्ब गुम हो गया मेरा, उसको लगाओ। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हम अंग्रेजी बोलेंगे, वी विल स्पीक English. और आ गए हैं लास्ट पे कि मैं इस वीडियो को दोबारा देखूंगा, और ये आप सभी बात याद रखना, अगर आपको आज की इस पूरी वीडियो से टेन परसेंट भी समझ आया है, थर्टी परसेंट भी समझ आया है, तो भी ये पूरी वीडियो एक बार और देखने से आपको ऑलमोस्ट ये टॉपिक पूरा क्लियर हो जाएगा, ये मेरा दावा है, ठीक है। तो इस वीडियो को दोबारा जरूर देखना जिनको एक परसेंट भी डाउट रह गया है। तो मैं इस वीडियो को दोबारा देखूंगा, I will watch this video again, I will watch this video again. और आप जल्दी से बताओ किस किस के कितने मार्क्स आए हैं, किस किस के कितने मार्क्स आए हैं जल्दी से। आउट ऑफ टेन आपके कितने आए? देखो टेन मार्क्स का ये टोटल था, ठीक है। आज की मस्त छोटी सी प्यारी सी क्लास थी, दस में से किसके आए नंबर बताओ यार जल्दी, ठीक है। और दोस्तों ये देखिए, अगर आपको कहीं से भी कोई भी समस्या आ जाए, ठीक है, अगर आपको बाकी की चीजें चाहिए, मेरी वेबसाइट पर कंप्लीट फ्री ऑफ कॉस्ट आपको कोर्स मिलेगा पूरे का पूरा। कौन सी वेबसाइट है? W W W dot English lovers dot in. तो इस वेबसाइट पर अगर आपको मेरी बुक चाहिए तो ये होम के बाद बुक है, इसको क्लिक करो, ये तो क्लोज करना भाई। तो ये देखो आपके पास बुक आ जाएगी। अभी भी लाखों लोग एक तरह से जरूरत में हैं जिन तक ये बुक पहुंचनी बाकी है, ठीक है। और अगर आपको कोर्स की पीडीएफ चाहिए, कंप्लीट कोर्स की पीडीएफ, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप, तो कहां मिलेगा? ये देखो पीडीएफ, पीडीएफ पे क्लिक करो और देखो ये ऊपर के एक दो तीन बैच है, इनको रहने देना। जो लेटेस्ट बैच मैंने करवाया है वो है बेसिक spoken english course, इस पे क्लिक करो।
फ्री कोर्स किसी ने दिया है आज तक? कहते सब हैं, देता कोई नहीं है भाई। हम देते हैं, सीना ठोक के देते हैं और वो भी PDF के साथ देते हैं। देखो ये है, तो इस पे रीड मोर पे जब आप टैप करोगे तो ये आ गया basic spoken english course file name. तो इस पे क्लिक करोगे तो वीडियो खुल जाएगी, ठीक है। मतलब आपको टेंशन लेनी नहीं है।
You practice speaking in English 20, 25 minutes.
अरे बंद हो जा, बंद हो जा, बंद हो जा, कॉपीराइट करवाएगी, बंद हो जा माता। चलो, तो Class 1 आपने देखा, लिंक दिया हुआ है, इस पे क्लिक करते ही वीडियो चलेगी और डाउनलोड PDF, जैसे ही आपने इस पे क्लिक किया ना, ये पूरी PDF खुल जाएगी आपके लिए। देखो ये खुल रही है, ठीक है। तो ये PDF आपके लिए पूरी खुल जाएगी। तो जो भी मैं आप लोगों को करवाता हूं, जिस भी क्लास में आप लोग आते हो उसकी PDF आपको मिल सकती है टेलीग्राम चैनल पर भी और यहां पर भी, ठीक है। ये कंप्लीट कोर्स आपको ऐसे मिल जाएगा। तो Class 1 से लेके दोस्तों क्लास 30 तक यहां आपको ये क्लासेस मिल जाएंगे। और यार एक काम करो, मैं सबसे एक अपील करना चाहूंगा कि आप सभी जो मेरे इतने प्यारे हो, इतने मेरे बिल्कुल खास हो, दिल के टुकड़े हो मेरे, आप सब ना मेरे टेलीग्राम इस पे इंस्टाग्राम चैनल पर भी मेरे साथ जुड़ जाओ। अगर आपकी कोई क्वेरी है, मैं वीकेंड पे ना अब लाइव जाना स्टार्ट करूंगा, तो अगर आपको मेरे से फेस टू फेस बात करनी है, ठीक है, तो लाइव आप मेरे से इंस्टाग्राम पर जरूर कभी ना कभी मिल सकते हैं, बातचीत भी अपनी बड़े प्यार से हो सकती है। तो ये आप English Lovers नंबर 1 नाम से सर्च करना इंस्टाग्राम पर और जुड़ जाओ। और last but not the least, देखो अब तक मैंने कोर्स कार्स कुछ नहीं बेचा है और ना मेरी बेचने की फितरत है, लेकिन अगर कोई स्टूडेंट प्रॉपर एक 50 टू 80 क्लासेस का कोर्स करना चाहता है बेसिक से एडवांस लेवल का, तो उसके लिए मैंने क्या किया है, मेरी English Lovers एप्लीकेशन है, ये आपको मिल जाएगी। और रिव्यूज देखो भाई, 1000 के आसपास रिव्यू है, 4.8। इस पे मैंने क्या किया है मैं बता देता हूं। इस पे ना आपको 30 live classes की रिकॉर्डिंग मिलेगी, ठीक है, और 50 अपलोडेड आपको वीडियोस मिल जाएंगी। और ये जो भी आप देख रहे हो ना, इन सभी क्लासेस के आपको पीडीएफ्स भी मिलेंगे, पीडीएफ्स मिलेंगे। और आपको PDF में किस किस चीज के और मिलेंगे, 5000 डेली यूज सेंटेंसेस, ठीक है, और 1000 Most Common English Words, Most Common Words और 500 वर्ड मीनिंग, और वर्ड मीनिंग्स के साथ क्या है, एग्जाम्पल भी दे रखे हैं भाई। और मेरे को लगता है ये दोनों जो PDF है ना, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है हर एक के लिए। और एक PDF और दे रखी है, 500 Verbs दे रखी हैं सेकंड और थर्ड फॉर्म के साथ। अब आप पूछोगे कोर्स कितने का है? दोस्तों इससे सस्ता कोर्स पूरे हिंदुस्तान में कोई देना मेरे को बता देना, ठीक है। ये कोर्स है फोर डबल नाइन रुपीज का, पूरे एक साल की वैलिडिटी है, यानी पूरे एक साल के अंदर आप इस कोर्स को कभी भी देख सकते हो। और एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप ये कोर्स लेते हो तो पूरे एक साल के अंदर मेरा कोई भी लाइव बैच अगर चलता है, जैसे ये मैंने अभी अभी खत्म किया है पिछले ही महीने 30 live classes का, तो साल में 2 या 3 live classes के कोर्स में पक्का लूंगा। तो आपको इस एक साल के अंदर अंदर सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपए में वो live classes free of cost मिलेंगी। जो भी जूम क्लासेस होंगी वो भी आपके लिए फ्री रहेंगी इसी कोर्स में, ठीक है। तो ये मुझे जानकारी आपको देनी थी। बाकी इट डिपेंड्स कि आपको क्या आवश्यकता है। दोस्तों देखो, मैं कभी भी किसी पे थोपता नहीं हूं, ना मैं चाहता कि किसी की जेब मारूं। हालांकि देखो ये मेरा प्रोफेशन है एज ए टीचर, तो एक दो रुपए तो देखो हर कोई कमाना चाहता है, लेकिन फिर भी जो जरूरतमंद हैं उनके लिए मैंने आपको बता दिया। मेरा वेबसाइट जो है ना, इसके ऊपर ये कोर्स मैंने इसीलिए दे रखा है कि जो बच्चे मेहनती हैं, जो खुद से सीखना चाहते हैं, सेल्फ स्टडी, बिल्कुल सीखिए, मैं आपका भाई आपकी पूरी सपोर्ट करूंगा। और ये पूरा कोर्स मैंने इसीलिए छोड़ रखा है। और ये एक कोर्स नहीं है, ये देखो 4 कोर्स हैं, एक नहीं है। ऐसा नहीं है एक से मैं ऐसे पागल बनाने के लिए आप लोगों को दिखा रहा है, 4 कंप्लीट कोर्स हैं। और यूट्यूब पे भी देखोगे उस पे भी कई कोर्स हैं, ठीक है, बहुत वीडियोस मिलेंगी आपको, ठीक है दोस्तों। और क्या बता रहा था मैं, और ये जो किताब है ना, ये सिर्फ मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये मुझे बनानी पड़ी, क्योंकि बाकी जो मार्केट में बुक्स हैं, कोई, कोई डेली यूज सेंटेंसेस की है, कोई सिर्फ ग्रामर के ऊपर है, कॉन्वर्सेशन की कोई बात नहीं करता, बिल्कुल जीरो लेवल से English सिखाने की कोई बात नहीं कर रहा था। तो मुझे लगा जिन बच्चों को प्रैक्टिस चाहिए, मतलब PDF नोट से क्या होता है, आपको फोटोकॉपी करवानी पड़ेगी, और अगर आप फोटोकॉपीज करवाते रहोगे तो आपके पता नहीं कितने रुपए लग जाते हैं। तो इसीलिए ये किताब मैंने निकाली है, आपके पास एक हैंडबुक होगी हमेशा आपकी मदद के लिए। और मान लो आप किसी भी सिचुएशन में गए, भाई जैसे बैंक में जाके क्या बात करोगे, डॉक्टर के साथ क्या बात करोगे, किसी शादी में गए हो तो क्या बात करोगे, किसी के जन्मदिन पे गए हो तो क्या English में बोल सकते हो। तो ये सारी चीजें 40 से ज्यादा कॉन्वर्सेशन, ईडियम, फ्रेजेस और टेंसेस के जो भी हमारे एग्जाम्पल हैं वो हेलो हाय गुड मॉर्निंग से लेके मैंने कंप्लीट एडवांस लेवल जितना हो सका है इस किताब में पूरा दिया है, ठीक है। तो आपकी श्रद्धा है भाई, कोई धक्का नहीं है। English में सिखा रहा हूं फ्री में, फ्री में ही सिखाऊंगा, लेकिन जो लोग मतलब बिल्कुल ये चीजें कुछ चाहते हैं, सीरियस लोग होते हैं ना, कई तगड़े पढ़ाकू मेरे टाइप के ऐसे, तो उनको चाहिए होता है कुछ हमेशा अपने पास, ठीक है। खाने पीने में है और हेड का यूज कैसे करते हैं? गायत्री कुमारी, अगर आप कहना चाहते हो कि मुझे दूध पीना है, ठीक है, मतलब मैं दूध पीना चाहती हूं, तो आप कह सकते हो I want to drink milk. लेकिन जो ड्रिंक है ना उसका तो इस्तेमाल बिल्कुल ना के बराबर होने लगा है आजकल। ड्रिंक और ईट को रिप्लेस कर दिया है हैव ने, ठीक है। हैव प्रेजेंट में और पास्ट में हैड। मैंने खाना खाया था, आई हैड माय ब्रेकफास्ट, कि मैंने अपना नाश्ता किया था, आई हैड माय ब्रेकफास्ट, ठीक है। मैं दूध आ, आ, पी रहा हूं, आई एम हैविंग मिल्क, ठीक है। क्या आप दूध पिएंगे, विल यू हैव मिल्क. तो ईट और ड्रिंक की जगह या मजे लेने की जगह, ठीक है। आप अगर कुछ एक्सपीरियंस कर रहे हैं ना तो आप उसके लिए भी क्या यूज कर सकते हो, आप हैव का यूज आजकल कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों बड़ा अच्छा लगा इतने टाइम के बाद, और बड़ा मैंने आपको इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दिया भाई। जिस जिसने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं कराना कर दो यार। एक बात बताऊं आपको, ये एक ऐसी चीज है, यहां से मैं ना पर्सनली भी जुड़ता हूं आपसे। फॉर एग्जाम्पल ये चीजें हैं, ये रोहित सर हैं, ये संदीप महेश्वरी सर हैं, तो मैं आपको बीच बीच में ज्ञान भी देता रहता हूं, ठीक है, मोटिवेशन भी देता रहता हूं, ठीक है, और बाकी रील्स के थ्रू आप लोगों को बताता भी रहता हूं ये डेली यूज की चीजें। यानी कि कहीं अगर मैं कोई स्पेशल किसी से मिल रहा हूं, कहीं जा रहा हूं, तो वो चीजें भी मैं, जैसे दुष्यंत कुकरेजा भाई है, शिव मलिक भाई है, ये सारी चीजें ना एक अपनापन सा लगता है आपसे जुड़ के। तो इंस्टाग्राम पे तो जुड़ ही जाओ यार सारे, ठीक है। और बताओ दोस्तों, और बताओ। नहीं ऐप में डेली क्लासेस नहीं है, 80 जो रिकॉर्डेड क्लासेस हैं भाई वो देख लो। जब भी मेरा लाइव बैच स्टार्ट होगा आप लोगों को फ्री मिलेगा उसी कोर्स के अंदर, तो टेंशन मत लो, ठीक है। ओके दोस्तों, थैंक्स अ लॉट आप सभी का एक बार फिर से। मतलब हमेशा मैं ये दिल से मेरी दुआ निकलती रहती है कि जो जितना आप मुझे प्यार दे रहे हैं मैं उसके काबिल बन पाऊं। तो मिलता हूं आप सबसे एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आ, बहुत ही जल्द, यानी कि परसों। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, sleep tight and keep learning. Bye bye.